हेलो एब्रीवान आएम यूर्जूगल सर फास्ट आपल वेलकम यू तो माय ओनलाइन लार्निंग क्लासेस तो डियर फ्रेंड्स आज हम देखेंगे नेशनल इंटरनेशनल जो कि डेली करेंट सेफियर आज फिफ सेप्टेमबर है तो मैं जितना हो पाया उतना लेके आया हू वाली ओन फूस्टे यह वाला ओके नेशनल स्क्राइक क्रेपर इस बिंग सेलिवेटेट अन सेप्टेमबर थार्ड इसके बार में थोड़ा बरता देता हूं कि यह एप्रिसेट करते हैं टलेस्ट हैविटेबल बिल्डिंग्स के लिए याद रखो ओके नेशनल स्क्राइक क्रेपर डेकली तो नेक्ष्ट देखो कि राश्ट्रिया पॉर्सान त ओ हां तो नेक्स्ट देखो ये एक्स्पोनेशन थोड़ा में बता दिता हूं ऐसी के बारे में कि दे मिनिस्ट्री अफ वोमेन एंड चाल्ड डेपलोमेंट विल सेलेबरेट फीप्त रास्ट्रियर ये थोड़ा फीप्त रास्ट्रियर पोसं महार 2022 फ्रम फर्स्ट तू फिगर्स from the IMF okay international monetary funds के हिसाब से IMF as per the latest figures from the international monetary funds do be September 2020 which country is the fifth largest economy in the world you both important say okay related to India is a gay bari में थोड़ा देखते हैं कि according to the figures from the international monetary funds India past Kingdom United Kingdom okay to become the fifth largest economy in the world next here they go next key I key who is appointed as the CEO of sunset TV next one who is appointed as the CEO of sunset TV was cassie answer have utpal Kumar Singh recently joke you holding charge as secretary general of looks of a okay jokey CEO of sunset TV every recently क्या कर रहे हैं कि holding charges secretary general looks of a key to next cure देखते हैं यह वाला Cyrus mystery who passed away recently in road accident who is he एक परसेने जो की पास्टेवे उसका देहांत होगे जो कि रोड़ एक्सिडेंट में तो वो कॉन है तो ही इस दो सिक्थ चेर्मेन आफ टाटा संस यह याद रखो importance Cyrus mystery who passed recently right now in road accident कि वो है ही इस दो सिक्स्थ चेर्मेन आफ टाटा संस तो नेक्स्ट की वर देखते हैं कि फिफ्थ सेप्टेंबर इस अब्जर एड फिस डे यह इंपोर्टांस है फिफ्थ सेप्टेंबर इस अब्जर एस फिस्टे तो international day of charity यह याद रखो डे डे के लिए तो नेक्स्ट की और देखो कि बीस एक आली पास्ट आव यह रिसेंटली हुई सी एक बीस आली कि बीस से काली है जो कि पास्ट आवे रिसेंटली वो कौन थे एक थो हिस्टरी एंट तो तो नेक्स्ट की और देखो कि नेक्स्ट है फिफ्थ सेप्टमबर इस अब्जर एस नेशनल टीचर स्टे यह आपको अच्छे से पता है आज का दिन है सो वट इज़ स्टीम अब इस यह का थिम क्या है तो उसका आंसार है लीडिंग इन क्रेसिज री इमाजिनिंग द फ्यूजर याद रहो को । उकै कि इसका थिम क्या है लीडिंग इंघ्रेस Christians Reimagining the future यह है उसका theme 5th September जो कि आज का दिन है बहुत important दिया है जो Teachers Day के हिसाब celebrate किया जाता है तो उसका theme है Leading in crisis Reimagining the future तो next की और देखो ADB ADB collaborate with which bank to support and supply chain finance solution in India ADB collaborated okay with which bank की कानसी bank के साथ वो collaborate के जो कि support and supply chain finance solution in India उसका सही अंसर है इंदूसलांड बैंक उसका जो full form है ADB के जो है ASEAN development जो बैंक है यहाँ पर मैं पता देता हूँ ADB ASEAN development bank collaborate किसी के साथ किये है कि इंदूसलांड बैंक के साथ ओके तो next की और देखो next क्या है कि first homeopathy international health summit was host by which city कौनसी city में यह जो homeopathy international health summit हुआ था जो first time के लिए वो है दुबाई याद रखो यह दुबाई है दो एम आप दी समित इस तुटीज एंड प्रोमोट एंड होमियो पैथिक सिस्टम अप मैडिसीन जो मैडिस उसके बाद मैडिसीन सेंड प्राक्टिस एडिस एटेंड बाय किसने एटेंड किये तो देखो असिन कुमार चोबे जो की मिनिस्ट्री आप स्टेट आफ एंवर्मेंट फोरेस्ट्री एंड क्लाइमेट चेंज एक मिनिस्ट्र है असिन कुमार चोबे जो की मिनिस्ट्री आप स्टेट फर एंवर्मेंट फोरेस्ट्री एंड क्लाइमेट चेंज से है और मनोजनफिवार एक तो परलामेंट मेंबर है अच्छे से पता हैं यह लोग मनोजनफिवार इसके बारे में उसके बात महम्माथ आजहरो दिन जो फॉर्मर क्युकेटर ठे और सिसान एक तो फर्मर क्युकेटर हैं इन्हीं यह जतने सारे नैम्स है वो लrophy एटेंड किये थे ओके तो नेश्ट की और देखो फूइस एपोइंटेट एस दो सी एंटी चैयर्मेन एंड बेनेजिन डिरेक्टर आप सीपिंग कोर्पोरेशन आप इंडिया यह इंपोर्टन है ओके एपोइंटेर बहुत बार कोसिन माही जाता है तो बिनेश कुमार त्या बारक ओबामा अच्छे से पता है ओके इमी आवार्ड जो मतला अभी ओन किये हैं इमी आवर्ड जो कि बारक ओबामा है तो नेक्स्ट की और देखो कि गोव गोवर्मेंट एप्रूप्ट एन्वेल कममेमोरेशन अफ विस दे फर दे यह स्ट्वेंटी टू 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 गोल इस तो रेस आवरनेस अब टेल आप सेक्रिफाइस हीरोईजम एंड रेसिस्तेंस एमोंग दो कॉरेंट जेनरेशन इंडिया है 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 याद रखो तो नेक्ट की और देखो कि मेखालर चीफ मिनिस्टर जो है कॉन्राट के संग मां चो लांच फिस स्कीम यह है तो एंसी उर्द फार्मर्स आरने सस्टेनेबल लाइबली होर्स थो डिफ्रेंट लाइफ स्टोक फार्मिंग एक्टिफिटी यह है रुलाल बेग्ग्राउन पीजरी स्कीम है यह यह यादर को स्कीम स्कीम के वह उपर ही तुस को सिन है ओके तो नेक्ट की और देखो कि इंडियास फास्ट एवर नाइट स्काय सेंचुरी सेट आप इन फूस प्लेस कंसेक्ट प्लेस में जो कि इंडिया का फास्ट एवर नाइट स्काय सेंचुरी है वह हानले लादाक में है तो नेक्ट को सिन के और देखो यह है लास्ट वान आपके लिए फूस इलेक्टेट हुए हैं तो आशा करता हूँ इतना तख अच्ड मैं का पडोर स्क्राइप शर्ट शेख चुझा मैं